हेलो फ्रेंड्स, EINCIS ACADEMY के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम प्रतियोगिता दर्पण मई महीने में प्रकाशित उसमें उपस्थित कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को देखेंगे, जो कि आपकी परीक्षाओं के लिए, चाहे वो लेखपाल हो, यूपी पीसीएस हो या फिर सिक्सटी सेवन bpsc हो, सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें, ताकि हमारे चैनल पर जो भी वीडियो अपलोड हो उसकी अपडेट आपको तुरंत ही मिल जाए। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में पहला पॉइंट है, रक्षा निर्यातों को बढ़ावा देने की भारत सरकार की नीति के तहत देश में निर्मित ब्रह्मोस मिसाइलों के निर्यात के लिए जनवरी 2022 में सैंतीस दशमलव आठ करोड़ डॉलर यानी दो हज़ार पचासी करोड़ का एक ऑर्डर किस देश से प्राप्त हुआ है? तो उस देश का नाम है फिलीपींस। क्या है? फिलीपींस। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नौसेना से हटाए गए आईएनएस खुखरी को स्मारक के रूप में विकास हेतु 26 जनवरी 2022 को किसे सौंपा गया? तो उस इस मिसाइल को किसे सौंपा गया है? इस आईएनएस खुखरी को दीव प्रशासन को सौंपा गया। किसे? दीव प्रशासन को। आगे बढ़ते हैं। प्रसिद्ध कवि, हिंदी उपन्यासकार एवं लेखक श्रीलाल शुक्ल की स्मृति में स्थापित इफ्को साहित्य पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए किसे प्रदान किया गया है? तो उनका नाम है शिवमूर्ति, जो कि एक कथाकार है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 14 जनवरी 2022 को किस वरिष्ठ रॉकेट वैज्ञानिक ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किया? तो इसरो को नए अध्यक्ष बने हैं यस सोमनाथ। कौन? यस सोमनाथ। आगे बढ़ते हैं। 21 जनवरी 2022 को 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में वीर गति को प्राप्त शहीदों की स्मृति में राजधानी नई दिल्ली के इंडिया गेट पर 50 वर्षों से जल रही अमर जवान ज्योति का विलय किस ज्योति में कर दिया गया? तो उस ज्योति का नाम है नेशनल वार मेमोरियल ज्योति। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह के पुत्रों की शहादत को याद करने एवं श्रद्धांजलि देने के लिए 26 दिसंबर को प्रतिवर्ष किस रूप में मनाने की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 जनवरी 2022 को की है? तो 26 दिसंबर को मनाया जाएगा प्रतिवर्ष वीर बाल दिवस। क्या? वीर बाल दिवस। आगे बढ़ते हैं।
भारत के पहले open rock museum open rock museum जिसमें 35 यानी 35 विभिन्न प्रकार की चट्टानों के टुकड़े रखे गए हैं, का उद्घाटन 6 जनवरी 2022 को कहाँ किया गया? तो जगह का नाम है हैदराबाद, तेलंगाना। भारत के रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ द्वारा समुद्र से समुद्र में मार करने वाली किस C to C supersonic cruise missile का सफल परीक्षण 11 जनवरी 2022 को किया गया? तो इस मिसाइल का नाम है ब्रह्मोस। आगे बढ़ते हैं। फरवरी 2022 में किसे भारतीय प्रतिभूत और विनिमय बोर्ड सेबी का चेयरपर्सन नियुक्त किया गया है, जिन्हें इस नियामक निकाय की पहली महिला चेयरपर्सन होने का श्रेय प्राप्त हुआ है? तो उनका नाम है माधवी पुरी बुच। क्या नाम है? माधवी पुरी बुच। आगे बढ़ते हैं। फरवरी 2022 में भारत के किस बड़े उद्योगपति को असम के पाँच लाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया गया? तो उनका नाम है रतन टाटा। आगे बढ़ते हैं। फरवरी 2022 में भारत के किस राज्य ने सर्वप्रथम शिक्षक भर्ती ट्रांसजेंडर यानी किन्नर आदि को एक प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया? तो उस राज्य का नाम है कर्नाटक। नेक्स्ट, 6 फरवरी 2022 को भारतीय क्रिकेट टीम ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में अपना एक हजारवां मैच कहाँ खेला? तो उस जगह का नाम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, अहमदाबाद। किस स्टेडियम में? नरेंद्र मोदी स्टेडियम, अहमदाबाद। आगे बढ़ते हैं। भारत द्वारा युद्धरत यूक्रेन पर रूस द्वारा आक्रमण किए जाने के कारण यूक्रेन से भारतीयों, विशेषकर विद्यार्थियों को वहां से वायुयान द्वारा वापस भारत लाने के लिए फरवरी 2022 में कौन सा ऑपरेशन चलाया गया? तो उस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन गंगा। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। 14 फरवरी 2022 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा P S L V C fifty two launch vehicle के माध्यम से कौन सा भू सर्वेक्षण उपग्रह प्रक्षेपित किया गया? तो उस उपग्रह का नाम है E O S zero four. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 21 से 25 जनवरी 2022 के दौरान भारत व ओमान की वायुसेनाओं द्वारा किस नाम से संयुक्त अभ्यास जोधपुर भारत में संपन्न हुआ? तो नाम उसका eastern bridge six, eastern bridge six. आगे बढ़ते हैं। बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक 2022 में भारत की ओर से एकमात्र किस खिलाड़ी ने भाग लिया तथा जो अल्पाइन स्कीइंग खिलाड़ी है? तो उनका नाम है आरिफ मोहम्मद खान। क्या? आरिफ मोहम्मद खान। आगे बढ़ते हैं। भारत की किस वुशु महिला खिलाड़ी ने 22 से 28 फरवरी 2022 के दौरान मास्को में आयोजित वुशु स्टार्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता? तो उनका नाम है सादिया तारिक। आगे बढ़ते हैं। 25 फरवरी 2022 को बेंगलुरु में खेले गए प्रो कबड्डी लीग पीकेएल 2021-22 के फाइनल मैच में पटना पायरेट्स ने हराकर किस टीम ने पहली बार यह ट्रॉफी जीती? तो पटना पायरेट्स को हराकर किस टीम ने पहली बार यह ट्रॉफी जीती? तो उस टीम का नाम है दबंग दिल्ली। आगे बढ़ते हैं। बारहवीं शताब्दी के वैष्णव संप्रदाय के संत रामानुजाचार्य की 216 फीट ऊंची मिश्र धातु की बैठी हुई मूर्ति का अनावरण 5 फरवरी 2022 को किया गया। इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है statue of equality, statue of equality. Next, Singapore में 15 से 18 फरवरी 2022 के दौरान संपन्न द्विवार्षिक एयर शो में भारत ने देश की भारत ने देश में विकसित किन विमानों का प्रदर्शन किया? तो उन विमानों का नाम है तेजस एम के वन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ब्रिटेन के समाचार पत्र समूह इकोनॉमिस्ट ग्रुप की शोध इकाई economist intelligence unit E I U E I U द्वारा फरवरी 2022 में एक सौ सड़सठ देशों के लिए जारी लोकतंत्र सूचकांक 2022 डेमोक्रेसी इंडेक्स 2022 में भारत की रैंकिंग क्या थी? तो भारत की रैंकिंग है 46 यानी छियालीसवां, जो कि 2020 में कितनी थी? तिरपन यानी 53। नेक्स्ट देखेंगे, फरवरी 2022 में आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप किस राष्ट्र की टीम ने रिकॉर्ड पांचवी बार जीता? तो उस राष्ट्र का नाम है भारत। नेक्स्ट पॉइंट, भारत में किस क्रिकेट खिलाड़ी ने 24 फरवरी 2022 को टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सर्वाधिक रन 3307 रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया? तो उनका नाम है रोहित शर्मा। आगे बढ़ते हैं।
मार्च 2022 में किसे उत्तर प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष चुना गया? तो उनका नाम है अखिलेश यादव। नेक्स्ट पॉइंट, वित्तीय वर्ष 2022-23 में भारतीय रेल का परिचालन अनुपात कितना अनुमानित है? तो वो है 96.98 प्रतिशत। नेक्स्ट पॉइंट, एम्बेडेड चिप और भावी प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके ई पासपोर्ट भारत में किस प्रकार से जारी होने लगेगा, किस वर्ष से, सॉरी किस वर्ष से जारी होने लगेगा? तो 2022-23। आगे बढ़ते हैं। इस वर्ष 2022-23 में ग्रामीण शहरी दोनों ही क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना के लाभार्थियों के लिए अस्सी लाख एट्टी लाख मकान बनाने के परिप्रेक्ष्य में बजट में कितना आवंटन किया गया है? तो बजट में अड़तालीस हजार करोड़ रुपए करोड़ रुपए का आवंटन किया गया है। आगे बढ़ते हैं। वित्तीय वर्ष 2022-23 के केंद्रीय बजट में आगामी तीन वर्षों में कितनी नई वंदे भारत रेलगाड़ी का विकास और विनिर्माण किया जाएगा? तो उनकी संख्या है फोर हंड्रेड यानी चार सौ। नेक्स्ट है, पच्चीस मार्च 2022 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में योगी आदित्यनाथ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में एक ऐतिहासिक समारोह में लगातार दूसरी बार दूसरी बार शपथ ग्रहण की। इस समारोह में किन दो व्यक्तियों ने मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की? तो वो दो उप मुख्यमंत्री हैं केशव प्रसाद मौर्य व ब्रजेश पाठक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बीस अग्रणी अर्थव्यवस्था वाले देशों के समूह जी ट्वेंटी देशों का बीसवां शिखर सम्मेलन अक्टूबर दो हज़ार तेईस में कहाँ प्रस्तावित है? तो जी ट्वेंटी देशों का शिखर सम्मेलन 2023 में भारत में प्रस्तावित है। आगे बढ़ते हैं। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन द्वारा प्रायोजित पुरुषों हॉकी वर्ल्ड कप का पंद्रहवां आयोजन तेरह से उन्नीस जनवरी 2023 के दौरान कहाँ प्रस्तावित है? तो ये हॉकी होगा इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन कहाँ होगा ये पुरुषों का हॉकी वर्ल्ड कप? तो वह भारत में होगा। ठीक है, ये कुछ महत्वपूर्ण राष्ट्रीय तथ्य थे। आगे अब देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय। पहला पॉइंट है, 18 जनवरी 2022 को किसे यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो उनका नाम है रोबर्टा मेट्सोला। नेक्स्ट पॉइंट, फरवरी 2022 में प्रारंभ हुए यू रूस यूक्रेन युद्ध के कारणों के कारणों में मुख्य कारण क्या है? तो मुख्य है यूक्रेन का नाटो का सदस्य बनने की पहल। हॉलीवुड में सॉरी हॉलीवुड के 79 यानी उन्नीसवें गोल्डन ग्लोब पुरस्कार में best motion picture drama वर्ग के वर्ग में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार जनवरी 2022 में प्रदान किया गया? तो उस फिल्म का नाम है the power of the dog. Next है, वियतनाम के किस प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षु का पंचानवे वर्ष की आयु में 22 जनवरी 2022 को निधन हो गया, जो फादर ऑफ माइंडफुलनेस के नाम से विख्यात थे? उनका नाम है Thich Nhat Hanh, Thich Nhat Hanh. Next, 18 जनवरी 2022 को इंडोनेशिया की संसद ने देश की राजधानी को जकार्ता से कहाँ ले जाने के लिए एक विधेयक पारित किया? तो जगह का नाम है नुसंतारा। नेक्स्ट पॉइंट, जनवरी 2022 में वोडाफोन एशेज सीरीज 2021-22 में कौन विजेता रहा? तो उस देश का नाम है ऑस्ट्रेलिया। आगे बढ़ते हैं। तेईस जनवरी 2022 को मलविका बंसोदा को हराकर किसने सैयद मोदी इंडिया अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता का महिला एकल खिताब जीता? तो उनका नाम है पीवी सिंधु। नेक्स्ट, निकारागुआ में किस व्यक्ति ने लगातार चौथी बार राष्ट्रपति पद 10 जनवरी 2022 को संभाला, जो 2007 से निकारागुआ के राष्ट्रपति हैं? तो उनका नाम है Daniel Ortega. Next point, ASEAN के 10 सदस्य देशों व पाँच अन्य सदस्य देशों सहित कुल 15 देशों के बीच नवंबर 2020 में संपन्न कौन सा समझौता 1 जनवरी 2022 से प्रभावी हो गया? तो उसका नाम है क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता आरसीईपी यानी regional comprehensive economic partnership. Next point, 22 जनवरी 2022 को जारी जर्मन संस्था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की वर्ष 2021 के लिए जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक सीपीआई करप्शन परसेप्शन इंडेक्स के अनुसार सबसे कम भ्रष्टाचार किन तीन देशों में संयुक्त रूप से आकलित किया गया? तो तीन देश हैं डेनमार्क, फिनलैंड व न्यूजीलैंड संयुक्त रूप से, ठीक है, ये तीनों संयुक्त रूप से फर्स्ट पोजीशन पे हैं। नेक्स्ट, जनवरी 2022 में जर्मन संस्था ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की वर्ष 2021 के लिए जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक के अनुसार सबसे अधिक भ्रष्टाचार किस देश में आकलित किया गया? तो उस देश का नाम है दक्षिण सूडान, दक्षिणी सूडान। नेक्स्ट पॉइंट, ब्रिटेन के किस पूर्व प्रधानमंत्री को जनवरी 2022 में ब्रिटेन के सर्वोच्च नाइटहुड सम्मान से सम्मानित किया गया? उनका नाम है टोनी ब्लेयर। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है?
नेक्स्ट पॉइंट है, सत्रह जनवरी 2022 को स्विट्जरलैंड के ज्यूरिख में वितरित फीफा अवार्ड के तहत सर्वश्रेष्ठ पुरुष व महिला खिलाड़ी का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो पुरुष का खिताब मिला है रॉबर्ट लेवांडोस्की को व महिला का मिला है एलेक्सिया पुटेलास को, एलेक्सिया पुटेलास को। नेक्स्ट है, रूस की सेना के आक्रमण का बहादुरी के साथ मुकाबला करने वाले यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है जो समाचारों में सर्वाधिक चर्चा में है? तो उनका नाम है Volodymyr Zelensky, Volodymyr Zelensky. Next point, Germany में फरवरी 2022 में किस पाँच वर्ष के दूसरे कार्यकाल के लिए पुनः निर्वाचित किया गया है किसे? तो उनका नाम है फ्रैंक वाल्टेर स्टीनमियर को, फ्रैंक वाल्टेर स्टीनमियर को। नेक्स्ट, चार से बीस फरवरी 2022 के दौरान बीजिंग चीन में आयोजित शीतकालीन ओलंपिक में किस राष्ट्र ने सर्वाधिक पदक सोलह स्वर्ण, आठ रजत व तेरह कांस्य सहित कुल सैंतीस पदक जीतकर पदक तालिका में प्रथम स्थान प्राप्त किया? तो उस राष्ट्र का नाम है नॉर्वे। नेक्स्ट, पाँच से छः फरवरी 2022 के दौरान पूर्वी अफ्रीकी देश मेडागास्कर में किस चक्रवाती तूफान ने जान माल का अत्यधिक नुकसान किया? तो उस तूफान का नाम है बातसिराई। क्या नाम है? बातसिराई। नेक्स्ट पॉइंट, ब्रिटेन एवं पश्चिमी यूरोप में फरवरी 2022 में किन तूफानों ने तबाही मचाई? तो उन तूफानों का नाम है ड्यूडले, यूनिस व फ्रैंकलिन। ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, रूस ने यूक्रेन के किन दो दो सीमावर्ती क्षेत्रों को 21 फरवरी 2022 को स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता प्राप्त की? तो उस जगह का नाम है, उस क्षेत्र का नाम है डोनेत्स्क व लुहांस्क। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 28 फरवरी 3 मार्च 2022 के दौरान विश्व का सबसे बड़ा तकनीकी सम्मेलन mobile world congress 2022 global system for mobile communication GSM द्वारा कहाँ आयोजित किया गया? तो उस जगह का नाम है बार्सिलोना, स्पेन। नेक्स्ट पॉइंट, 9 से 11 फरवरी 2022 के दौरान समुद्र को प्रदूषण से बचाने के लिए फ्रांस के ब्रेस्ट में कौन सा सम्मेलन फ्रांस के राष्ट्रपति द्वारा संयुक्त राष्ट्र संघ व यूरोपियन यूनियन परिषद के सहयोग से आयोजित हुआ? तो उसका नाम है वन ओशन समिट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक फरवरी 2022 से चीन में कौन सा वर्ष प्रारंभ हुआ? तो चीन में चीते का वर्ष प्रारंभ हुआ एक फरवरी 2022 से। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है?
नेपाल के सत्ताधारी गठबंधन के 100 से अधिक सांसदों ने देश के किस सर्वोच्च के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव 13 फरवरी 2022 को प्रतिनिधि सभा संसद में प्रस्तुत किया? तो उसका नाम है justice Shamsher J B Rana, justice Shamsher J B Rana. Next point, 27 फरवरी 2022 को चीन ने अपने किस रॉकेट के माध्यम से एक ही उड़ान एक ही उड़ान द्वारा 22 उपग्रहों को अंतरिक्ष में स्थापित कर घरेलू रिकॉर्ड स्थापित किया? तो उसका नाम है log Long March eight. Next point, Britain के समाचार पत्र समूह इकोनॉमिस्ट ग्रुप की शोध इकाई इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट EIU द्वारा फरवरी 2022 में एक सौ सड़सठ देशों के लिए जारी लोकतंत्र सूचकांक 2021 डेमोक्रेसी इंडेक्स 2021 की रैंकिंग में विश्व में शीर्ष स्थान किस राष्ट्र का है? तो उस राष्ट्र का नाम है नॉर्वे। ये कुछ महत्वपूर्ण राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय तथ्य थे जो कि आपकी प्रतियोगिता दर्पण मई महीने में प्रकाशित हुए हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।